है अबरीवन मैं महें पांड़े आप लोग अपने यूटुब चैनल के सी आई टैली स्पेसिलिस्ट में बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज मैं टैली ऑनलाइन क्लास का टॉपिक है जीरो वैलुड इंट्री zero valued entry means क्या होता है जब हम किसी supplier से माल खरीतते हैं या किसी customer को हम माल बेजते है जिसमें हमें product के साथ किसी other company का product free मिलता है हम किसी customer को अपने कोई product बेजते हैं उसके साथ हम किसी other company का product free देते हैं तो वो entry जो होती है वो zero valued inntries में implement की जाती है जैसे मान लीज़े हम HP का laptop खरीद रहे हैं उसके साथ हमें Intex का buffer free मिल रहा है ऐसी entry को हम zero valued entries में करते हैं या फिर आप देखते हैं pharma में जो MR लोग होते हैं वो doctors के पास आते हैं या medical store पर जाते हैं और वो अपनी दमाओं के sample को free में दे करके जाते हैं means ऐसी जो entry यां होती हैं वो zero valued entries में की जाती हैं जो product विज्यापन के लिए sample में माल के नमुने बाटे जाते हैं market में ऐसी entries को भी हम zero valued entries में implement करते हैं तो zero valued entries को completely समझने के लिए आपको वीडियो को last तक देखना जैसे आपको सारा knowledge हो पावे zero valued entries के बारे में तो अधि आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe न किया हो तो आप मेरे चैनल को subscribe करें वीडियो अच्छी लगे तो like करें तो हमारी वीडियो को अपने friends के पास आप share जरूर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैली की class को attend कर पाएं तो था एक information मैं आप लोगों को और देना चाता हूँ चूकि हमें comments मिल रही है बच्चो की कि आपके सारे videos हमें देखने हैं sir सारी classes की videos हमें चाहिए तो उसके लिए आपको video description में link प्राप्त हो जाएगा हमारे playlist का जहां पर आप जा करके उस सारे videos को step by step आप प्राप्त कर पाएंगे तो चलिए चलते हैं computer screen पे और zero valued entries को completely टैली में implement करके देखते हैं है everyone तो हम आचुके हैं अपने computer screen पर आपके सामने gateway टैली का main window open है जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि आज का मेरा topic है zero valued entries तो चलिए zero valued entries को हम कैसे टैली में implement करते हैं उसको देखते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा features को activate करना होगा तभी हम zero valued entries को टैली में implement कर पाएंगे तो चलिए चलते हैं setting पर F11 में चलते हैं F11 से features open हो जाता है जिसमें gateway of telecompany feature के अंतरगत हम inventory features पर जा करके click करते हैं आप पर enter करते हैं या i press कर लेते हैं आप देख रहे हैं general के अंतरगत option है enable zero valued transactions इसे हम यहाँ से जा करके yes कर लेते हैं और enter करते हुए हम accept करें या फिर हम control के साथ setting को accept कर लेते हैं हम back आ जाते हैं माल लीजे हम कोई भी माल बेच रहे हैं माल लीजे हम एक example entry है जैसे माल लीजे हम HP का laptop जैसे अभी मैंने आपको बताया कि HP के laptop पर हम index का speaker free दे रहे हैं अर लीने वो laptop के साथ हम k7 antivirus free दे रहे हैं उसकी इंट्री हम आपको इसमें पोस्ट करके बतायेंगे जिसमें आपको completely zero value entries आसानी से समझ में आ जाएगा तो हमने पहले से ही इसमें item create कर रखा है जिसे आप यहां से देख सकते हैं HP laptop भी मैंने बनाया हुआ इंट्री स्पीकर बना रखा है कैसे बैनिंटी वारेस बना रखा है लेनो वो laptop बना रखा है हम चलते हैं back और हम voucher में implement करके देखते हैं हम चले जाएंगे मालीज़े हम sales कर रहे हैं हम sales voucher पर चले जाएंगे जैसे हम date change करना यह चाहें तो date change कर रहे हैं F2 करके आप date change कर सकते हैं हम यहां कोई reference number डाल दे रहे है 001 करके हमने हाँ डाल दिया मालीजे हम cash sell कर रहे हैं हम selling जो कर रहे है cash में कर रहे है तो हम party में cash कर लिए sales laser है हमारा यहाँ से हम चलते हैं item चुनते हैं hp का laptop हम मालीजे sell कर रहे है location है मेरा stringar heart location जहाँ पर हमारा product stored है हम मालीजे एक piece laptop बेच रहे हैं उसका मैंने जो selling price selling standard rate जो है उपका पचीस हजार रुपय है इसको हम enter करके accept करते हैं नीचे आते हैं इसके साथ हम index का speaker free दे रहे हैं यहाँ पर index speaker को हम चुनाओ करते हैं enter करते हैं यह भी stringar heart location में है यह quantity one piece करते हैं चुकि हम यह zero value interest के साथ इसको implement कर रहे हैं तो हमने quantity तो दिया कि हम उसके साथ चुकि quantity must है कि कितना product आप free दे रहे हो तो उसमें quantity हमने दे दिया इसके साथ हम free दे रहे हैं तो इसलिए इसमें ना rate की कोई आउ सकता है और ना amount की आउ सकता है इसको हम करके accept कर लेंगे तो आप देख पा रहे हैं HP laptop के साथ हम Intex speaker free दे रहे हैं जो Intex speaker की value zero है It means किसी other company के product के साथ किसी other company का product हम free प्रवाइड कर रहे हैं HP laptop के साथ हम Intex company का speaker free दे रहे हैं यह आपकी entry zero value entry में implement की जाएगी ऐसे ही माल लीजे हम Lenovo का laptop भी बेच रहे हैं यहाँ भी स्रिंगार हाट location से है एक piece माल लीजे इसे भी हम sell कर रहे हैं और इसकी price है 30,000 रुपे enter करते हैं enter करके नीचे आते हैं इसके साथ हम K7 anti virus free दे रहे हैं यहाँ चले जाते हैं location वही आपका स्रिंगार हाट quantity one piece चुकि यह हम free दे रहे हैं तो इसका कोई भी rate or amount नहीं इसमें implement किया जाएगा आप देख पा रहे हैं HP laptop के साथ index speaker free है और Lenovo के laptop के साथ K7 anti virus free है जिसमें जो free product है उसका कोई भी value so नहीं किया गया मतलब zero value है उसकी इस तरह से हम इसको enter करते हुए आएंगे हम यहाँ लिख सकते हैं narration में wing goods sold sold by cash हम लिखना चाहें तो लिखें हैं नहीं था कोई issue नहीं है हम यहाँ accept कर लेते हैं इस तरह से इसको जाकर करके हम accept कर लेते हैं अगर हमें इसका will print करना है तो हम यहीं page up कर लेंगे page up करने से हम फिर उसी list कर जाएंगे और alt के साथ P हम प्रेस करेंगे enter करेंगे हमको preview मिल जाएगा और यहाँ जाकर के हम zoom करके zoom option है या फिर हम alt के साथ z कर दें तो हम zoom करके जो bill हमने किया है वो हमें प्राप्त हो जाएगा तो इस तरह से हम back करके आते हैं यहां से हम back करके आ जाते हैं तो आपने देखा कि हम zero valued entries को tally में कैसे implement करते हैं zero valued entries से related entries को हम कैसे post करते हैं वो सारा जानकारी आपको मिला हम आसा करते हैं कि zero valued entries जो मैंने आपको बताया वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा यदि कोई भी प्राप्लम होती है तो आप उस वीडियो को repeat करके देख सकते हैं तथा अगर कोई शमस्या आती है तो आप कमेंट के द्वारा हमें बता सकते हैं जिसका हम मुझीत सेजेशन आपको आज की क्लास के लिए वस इतना मिलते हैं next class में next topic के साथ तब तक के लिए टैंक यू, जै हिंद